राहुल गांधी क्या मंदिर भी नहीं जा सकते हैं? एक न्याय यात्रा के दौरान उनको मंदिर जाने से रोक दिया गया और फिर राहुल गांधी कहते हैं कि मेरा गुनाह क्या है। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. राहुल गांधी इस वक्त न्याय यात्रा के उसमें चल रहे हैं और न्याय यात्रा कर रहे हैं। भारत जोड़ो यात्रा को सफल करने के बाद अब उन्होंने तय करा है कि वो न्याय यात्रा करेंगे, लेकिन न्याय यात्रा के दौरान वो जब असम पहुँचते हैं तो असम में वे सोचते हैं कि एक मंदिर जाएँ, लेकिन जब वो मंदिर में जाने की कोशिश करते हैं, वहाँ पे प्रार्थना करने की कोशिश करते हैं, तो उन्हें मंदिर में जाने से ही रोक दिया जाता है। वहाँ के पुजारी उन्हें मना कर देते हैं कि आप मंदिर में नहीं जा सकते। साथ ही वे ये बोलते हैं कि मेरा गुनाह क्या है कि मैं अब एक मंदिर में भी नहीं जा सकता हूँ। और साथ ही साथ वो ये भी बोल रहे हैं कि आ, सब लोगों को मंदिर में जाने दिया जा रहा है, लेकिन राहुल गांधी के लिए मंदिर जाना क्यों मना है, राहुल गांधी मंदिर में क्यों नहीं जा सकते हैं। वो कह रहे हैं कि जो 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, इसके अंदर एनडीटीवी लिखता है, भारत जोड़ो न्याय यात्रा CONGRESS की भारत जोड़ो न्याय यात्रा इस वक्त असम से गुजर रही है। CONGRESS नेता राहुल गांधी असम के वैष्णव विद्वान श्रीमंत शंकरदेव के जन्म स्थान पर पूजा अर्चना करने के लिए जाने वाले थे, लेकिन जैसे ही वे वहां पहुंचे उन्हें मंदिर जाने से रोक दिया गया। CONGRESS नेता राहुल गांधी इन दिनों भारत जोड़ो यात्रा पर हैं। असम में यात्रा के दौरान CONGRESS नेता ने आज आरोप लगाया है कि असम में अधिकारी उन्हें मंदिर में जाने से रोक रहे हैं। मतलब वो लोग असम में सिर्फ पूजा अर्चना करने के लिए जाना चाहते थे, लेकिन उन्हें मंदिर जाने से रोक दिया गया। वहीं राहुल गांधी भी यही कह रहे हैं कि मेरा गुनाह क्या है। राहुल गांधी का ये भी कहना है कि अब नरेंद्र MODI नरेंद्र MODI ये तय करेंगे कौन मंदिर जाएगा या कौन नहीं जाएगा। माना कि आज 22 जनवरी है, वो प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं, लेकिन उन्हें दूसरी साइड अगर देखा जाए तो उन्हें मंदिर जाने से रोक दिया जा रहा है। सिर्फ राहुल गांधी को ही क्यों? क्योंकि वो ये भी कह रहे हैं कि हम कोई गुनाह नहीं कर रहे थे, हम कोई हल्ला या कुछ चीज़ें खराब नहीं करना चाहते थे, सिर्फ और सिर्फ हम वहाँ जाके अपनी अर्चना, पूजा अर्चना करना चाहते थे, प्रार्थना करना चाहते थे, हमें वहाँ तक जाने नहीं दिया गया। उसके बाद इसमें एनडीटीवी एक और चीज़ लिखते हैं कि CONGRESS ने असम में भारत जोड़ो न्याय यात्रा के काफिलों पर सुनियोजित हमले होने का दावा करते हुए घोषणा की है कि वह इन हमलों के विरोध में सोमवार शाम को देश भर में प्रदर्शन करेगी। रविवार को देर रात सोशल मीडिया मंच एक्स पर एक पोस्ट में CONGRESS महासचिव केसी वेणुगोपाल ने आरोप लगाया कि असम में यात्रा के प्रवेश के बाद से भारत में सबसे भ्रष्ट मुख्यमंत्री अपने गुंडों का इस्तेमाल कर रहे हैं, हमारे काफिलों, संपत्ति और नेताओं पर लगातार हमला कर रहे हैं। भारत न्याय यात्रा जो निकाल रहे हैं, अब उसमें ऐसा नजर आ रहा है कि जो भाजपा सरकार है उनको ज्यादा तकलीफ हो रही है, वो वो हमले कराए जा रहे हैं। इस तरीके का जो राहुल गांधी और जो CONGRESS सरकार है वो इस तरीके के आरोप भी लगा रही है कि हमारे ऊपर हमले क्यों किए जा रहे हैं, कि हमारी जो भारत न्याय यात्रा है उनको सफल नहीं बनाना चाहते हैं, इस तरीके के हमले भी कर नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कह दिया है कि अब हम इसके विरोध में प्रदर्शन करेंगे, वो प्रदर्शन करते हुए भी नजर आ रहे हैं। आपको ये वीडियो दिख जाएगा, एक वीडियो वायरल हो रहा है बहुत तेजी से कि जो जहां जब राहुल गांधी असम के मंदिर में जाना चाह रहे हैं तो उन्हें मंदिर में जाने नहीं दिया जाता है। तो वही राहुल गांधी कहते हैं कि मेरा गुनाह क्या है, क्या अब मैं एक मंदिर में भी नहीं जा सकता हूँ। इस तरह की वीडियो आपको सोशल मीडिया पे वायरल होते हुए नजर आ जाएगी। फिर तमाम लोग इसमें प्रतिक्रियाएं भी दे रहे हैं, हम आपको पढ़ के बता देते हैं। इसमें सुप्रिया श्रीनेत लिखती हैं, श्री श्री शंकरदेव जी असम की आत्मा में हैं, वे हमारे गुरु हैं, हम भी उनके रास्ते पर चलते हैं। मैं वहां मत्था टेकने जा, जाना चाहता था, 11 तारीख को हमें आमंत्रण आया, मगर फिर हमें कहा गया कि सब लोग जा सकते हैं लेकिन राहुल गांधी नहीं जा सकते। मुझे जब भी मौका मिलेगा मैं जाऊंगा। मतलब उनको 11 तारीख को एक निमंत्रण आता है जिसमें ये लिखा होता है कि सब लोग जा सकते हैं लेकिन सिर्फ राहुल गांधी ही, लेकिन सिर्फ राहुल गांधी नहीं जा सकते हैं। लेकिन राहुल गांधी इसमें ये कह रहे हैं कि मुझे सिर्फ मत्था टेकना था, लेकिन मुझे जब भी मौका मिलेगा मैं जाऊंगा। मतलब अब सब जा सकते हैं लेकिन राहुल गांधी नहीं। तो राहुल गांधी ने ऐसा क्या कर दिया जो उन्हें असम के मंदिर में जाने से रोका जा रहा है। और एक और चीज सुप्रिया श्रीनेत लिखते हैं कि राहुल जी के प्रतिनिधि के तौर पर मैं और यहाँ की विधायक बोरोदवा थान, थान गए। हम दोनों ने राहुल गांधी जी की सद्भावना व शांति की आशा को व्यक्त किया। बोरदोवा थान के सभी पुजारियों ने कहा कि हमारा आशीर्वाद राहुल जी के साथ है। हमने पुजारियों से कहा कि राहुल जी स्वयं आना चाहते थे, लेकिन उन्हें बताया गया कि सरकार पहले से ही यहाँ कोई कार्यक्रम आयोजित कर रही है। लेकिन जब हम वहाँ पर गए तो लगभग 10 बजे तक वहाँ पर कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम नहीं चल, चल रहा था। प्रशासन के द्वारा ये झूठ फैलाया गया जिसका आदेश सीधा मुख्यमंत्री की तरफ से आया था। आज इस अफवाह से सरकार ने बोरदोवा थान के इतिहास व श्री श्री शंकर देव जी की संस्कृति पर धब्बा लगाया है। मतलब सुप्रिया श्रीनेत ये कहना चाह रहे हैं कि उनको पहले बोला गया कि उस मंदिर में क्यों नहीं जाना क्यों नहीं जाने दिया जा रहा है। इसका कारण था कि वहां सरकार की तरफ से कोई प्रोग्राम या कार्यक्रम होने वाला है, तो ये कारण था कि राहुल गांधी जी को नहीं जाने दिया जाएगा। लेकिन 10 बजे तक जब वहां उन्होंने देखा कि कोई कार्यक्रम नहीं हुआ था, ये बस सरकार ने अफवाह फैलाई थी कि राहुल गांधी वहां मंदिर में ना जा सके। तो यही समझ नहीं आ रहा है कि भाजपा का क्या मकसद है, वो राहुल गांधी को मंदिर में क्यों नहीं जाने देना चाह रही है। इस पर राहुल गांधी भी बोल रहे हैं कि अब क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी डिसाइड करेंगे कि हम मंदिर जा सकते हैं कि नहीं जा सकते हैं। इसमें राहुल गांधी का भी गुस्सा देखने को मिल सकता है क्योंकि उनको एक मंदिर में जाने नहीं दिया गया। वो यही कह रहे हैं कि क्या मेरा गुनाह क्या था, या हम कोई वहाँ पे कोई चीज़ कोई तमाशा नहीं करना चाहते थे, हम सिर्फ वहाँ जाके अपनी पूजा अर्चना करना चाहते थे, हम उनको वहाँ पे पूजा अर्चना करना चाहते थे, बस हमारा यही मकसद था, बाकी हमारा कोई मकसद नहीं था जो हमें वहाँ पे जाने से रोका गया। और एक दूसरी खबर भी ये आ रही है कि जो भारत न्याय यात्रा निकाली जा रही है उसमें उन जो CONGRESS के लोगों पर हमला करा जा रहा है। इसमें श्रीनिवास बीवी लिखते हैं, दो दिन पहले पुलिस सुरक्षा हटाने की धमकी, उसके बाद कल यात्रा पर हमला करा गया और आज असम में भारत जोड़ो न्याय यात्रा को रोका जा रहा है। लेकिन भाजपा की हर नफरत का जवाब राहुल गांधी मोहब्बत के साथ दे रहे हैं।
मतलब दो दिन पहले पुलिस सुरक्षा हटाएगी, फिर उसके बाद हमला हमला भी हुआ, लेकिन उसके बाद भी राहुल गांधी जो है वो न्याय यात्रा नहीं रोक रहे हैं। राहुल राहुल गांधी की न्याय यात्रा जारी है, क्योंकि वो ये जो न्याय यात्रा उसको सफल कराना चाहते हैं। बीजेपी की कई कोशिशें दिख रही हैं कि वे जो न्याय यात्रा है सफल ना कर पाए, क्योंकि लोग उनसे जुड़ते चले जाएंगे और क्या पता इसका जो जो जुर्माना है वो भाजपा सरकार को लोकसभा चुनाव में देखने को मिल जाए, तभी हो सकता है वो ये सब चीज़ें कोशिश करा रही है। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये जो हमने आपको एक्स पोस्ट पढ़ के सुनाया इसमें नजर आ रहा है कि लेकिन भाजपा की हर नफरत का जवाब राहुल गांधी मोहब्बत के साथ दे रहे हैं। मतलब भाजपा जो नफरत फैला रही है उसका हर जवाब मोहब्बत के साथ राहुल गांधी दे रहे हैं, एकदम शांतिपूर्वक न्याय यात्रा कर रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से राहुल गांधी को असम के मंदिर में जाने से रोका गया है, उसके लिए वो एक प्रदर्शन भी कर रहे हैं, प्रदर्शन जारी है। आपको सोशल मीडिया पे वीडियो, तमाम वीडियो देखने को मिल जाएंगी। और जब ये चीज़ हुई कि राहुल गांधी को मंदिर में नहीं जाने दिया गया, तो घटना के बाद राहुल गांधी समेत CONGRESS नेताओं ने नगांव में धरना शुरू कर दिया। मतलब उसके बाद से जब उन्हें नहीं जाने दिया गया मंदिर में, तो उसके बाद ही उन्होंने धरना शुरू कर दिया। अब देखना यह है कि जो ये भारत न्याय यात्रा करी जा रही है, अब देखना यह है ये जो भारत न्याय यात्रा करी जा रही है इसका असर लोकसभा चुनाव में देखने को मिल सकता है। जनता हो सकता है राहुल गांधी के राहुल गांधी के समर्थन में ज़्यादा से ज़्यादा लोग आ जाएं, तभी ये भी देखा जा सकता है कि किस तरीके से बीजेपी जो षड्यंत्र रच रही है, हमला करवाना, क्या ये बीजेपी कर रही है या इस तरीके से रोक देना उनको मंदिर में जाने से कि उधर तो कार्यक्रम होगा तो आप नहीं जा सकते हैं। लेकिन फिर सुनने में आता है कि ये सिर्फ जो सत्ता में बैठी सरकार है ये सिर्फ अफवाह फैला रही है ताकि जो राहुल गांधी हैं वो मंदिर में ना जा सकें। तो इस पे आपका क्या कहना है कि जो राहुल गांधी को इस तरीके से रोका गया जाने से, उसके बाद उस पर हमला होता है, लेकिन तमाम तरीके के लोग इस पे एक्स पे पोस्ट कर रहे हैं कि ये चीज़ गलत है, भाजपा षड्यंत्र कर रही है। और फिर उसके बाद वही राहुल गांधी के जितने भी लोग हैं सब धरना करते हुए नजर आ रहे होंगे। आपको सोशल मीडिया पे ये चीज़ दिख जाएगी, वीडियो दिख जाएगी। इस पे एक और, इस पे श्रीनिवास बीवी लिखते हैं कि मुझे मंदिर नहीं जाने दिया जा रहा है, ये नहीं चाहते कि मैं मंदिर जाऊं, साफ है कि ऊपर से आदेश आया है। मतलब साफ समझा जा रहा है कि ऊपर से आदेश आया है कि राहुल गांधी मंदिर में ना जा पाए और लोगों और वो अपनी आस्था या जो भी वहाँ पे प्रकट करना चाहते थे, वहाँ पे सिर्फ मत्था टेकना चाहते थे, तो वहाँ उनको नहीं जाने दिया जाए। ये सीधा सीधा दिखा जा रहा है कि सत्ता में बैठी जो सरकार है वो सारे षड्यंत्र रच रही है। इसमें आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।